सो वेलकम बैक दोस्तों, आज की जॉब अपडेट बेसिकली दो वर्ड से मिलके बनी है, जिसके अंदर आपका पहला वर्ड आता है स्टार्टअप, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग पे है। द सेकंड वर्ड जो आपका और मेरा फेवरेट है, जॉब। सो बेसिकली अगर आप स्टार्टअप के अंदर जॉब करना चाहते हो तो it is a perfect and golden opportunity. मैं यहाँ पे बताऊंगा कौन से स्टार्टअप में जॉब निकली है, not only for one, two and three and four five domain, basically अट्ठारह डोमेन, अट्ठारह प्रोफाइल पे जॉब निकली है। तो अगर आपकी क्वालिफिकेशन डिफरेंट डिफरेंट लेवल की है तो डेफिनेटली आपके लिए जॉब होने वाली है। अट्ठारह डिफरेंट डोमेन पे जॉब है, नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें मोर देन फिफ्टी है। अब एग्जैक्टली कौन से अट्ठारह डोमेन है, क्या ये स्टार्टअप है, वो तो मैं इस वीडियो के अंदर डिटेल के अंदर आपको एक्सप्लेन करूंगा और जॉब अप्लाई कैसे करनी है वो भी आपको बताऊंगा with skill set and role and responsibility. पर उससे पहले ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है आपको थोड़ा सा डिफाइन करा जाए स्टार्टअप क्या है और स्टार्टअप में जॉब करने के क्या फायदे हैं comparison to MNC. So startup क्या होता है? स्टार्टअप एक छोटा बिजनेस होता है और वो किसी ना किसी मार्केट की जो मेजर प्रॉब्लम है उस पर काम कर रहा होता है। वो प्रॉब्लम प्रोडक्ट से रिलेटेड, सर्विस से रिलेटेड, किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो सकती है। तो कुछ डिफरेंट आइडिया से कुछ डिफरेंट चीज़ों को एग्जीक्यूट करना in the form of business, वो आपका स्टार्टअप है। स्टार्टअप की आपको बहुत सारी डेफिनेशन मिल जाएंगी, डिफरेंट डिफरेंट पर्सपेक्टिव से चीज़ें आपको मिलेंगी, पर मेरी नज़र में कोई भी चीज़ बिजनेस के तौर पे करना, इनोवेशन, क्रिएटिविटी के साथ या किसी चीज़ का सोल्यूशन के साथ करना, वो आपका स्टार्टअप होता है। अब यहाँ पे तीन चार चीज़ें आपने सुनी तो आपको एक चीज़ रियलाइजेशन हुआ होगा कि अगर आप स्टार्टअप में जॉब करते हैं तो उसके क्या फ़ायदे हैं। स्टार्टअप में जॉब करने का जो पहला फ़ायदा है, जो सभी को पता है और हर पर्सन उससे एग्री करेगा, वो है आपकी लर्निंग। मतलब यहाँ पे अर्निंग, मतलब अच्छी अमाउंट तो आपको मिलेगा, पर आपको लर्निंग बहुत ज़्यादा मिलती है, क्योंकि यहाँ पे एक ही पर्सन मल्टीटास्किंग करता है, उसको काफ़ी सारी चीज़ें देखनी होती है और उसके पास काफ़ी सारी चीज़ें देखने के एक्सेस के साथ उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी थोड़ी सी ज़्यादा होती है। वहीं पे अगर मैं टॉप एमएनसी की बात करूँ तो उसे डेडिकेटली प्रोसेस के अंदर डाला जाता है और पूरा पर्सन उसी प्रोसेस के अंदर काम करता है। पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल देखते हो आप एक ही लूप के अंदर, एक ही लूप के अंदर वो काम करता रहता है। बट स्टार्टअप पे ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को एक्सेस करेंगे, आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को एक्सप्लोर करेंगे तो आपका जो गेनिंग का पावर है वो इन्हेंस होता है और आपकी जो लर्निंग है वो बहुत ज़्यादा होती है। Now come to the part second, जो इस समय ट्रेंडिंग पे तो आ चुका है, वो है आपका सैलरी पैकेज। पहले कहा जाता था कि अगर आपको ज़्यादा सैलरी चाहिए तो आप एमएनसी में जाइए, पर आज के टाइम पे अगर आपको ज़्यादा सैलरी चाहिए तो आप स्टार्टअप भी ज्वाइन कर सकते हैं ड्यू टू फंडिंग। स्टार्टअप के अंदर अभी इंडिया के अंदर जो फंड है वो बहुत बड़े लेवल पे रेस हो रहे हैं, तो यहाँ पे जो आपको सैलरी पैकेज मिल रहा है स्टार्टअप के अंदर इज़ रियली ऑसम।
तो अगर आप एक हाई पेइंग सैलरी पैकेज भी चाहते हो, स्टार्टअप ज्वाइन करना चाहते हो तो डेफिनेटली करें। और इसका थर्ड और हिडन पार्ट जो कि आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा, राइट नाउ तो नहीं पर आफ्टर टेन या ट्वेंटी ईयर, वो है ई शॉप इक्विटी। बेसिकली यहाँ पे आपको कुछ शेयर होल्डिंग भी मिल जाती है अगर आप एक अच्छे लेवल पे स्टार्टअप को ज्वाइन करते हैं। और आफ्टर सम टाइम जब आपका पर्टिकुलर स्टार्टअप लिस्टेड कंपनी बन जाती है, पब्लिक लिमिटेड कंपनी बन जाती है, तो आप उन पर्टिकुलर शेयर्स को यहाँ पे बेच के एक अच्छा हैंडसम अमाउंट अर्न कर सकते हैं, जिसकी मैं बात कर रहा हूँ आठ, दस या बीस करोड़ के लेवल की, नॉट ओनली एक, दो या चार, पाँच लाख रुपए की। तो ये तीन जो बड़े हिडन पार्ट हैं, ये चीज़ें ही मुझे मोटिवेट कर रही थी कि मैं इस स्टार्टअप की सभी जॉब्स अपॉर्चुनिटी आपके सामने लेके आऊँ। I know काफ़ी सारे पर्सन यहाँ पे सिर्फ जॉब सुनने आते हैं, पर मैं उनसे कहना चाहूँगा अगर लाइफ में अपने करियर में कुछ चीज़ें अचीव करनी है तो नॉलेज को गेन करिए। और यहाँ पे इस चैनल पे not only we are deliver content या जॉब्स के अपडेट, हम यहाँ पे आपको वो चीज़ें डिलीवर करते हैं जो आपकी लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड ऑन करती है। Now come back to the content. और तो नाउ स्टार्ट करते हैं अट्ठारह डोमेन्स में कौन सी जॉब अपडेट है और क्या कंपनी का नेम है। तो चलिए एक लाइक के साथ स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे आ चुके हैं अपने लैपटॉप पे, ये स्क्रीन आपको नजर आ रही है, आप अप्लाई कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से भी। जो कंपनी का नेम है it is one card. One card एक ऐसी कंपनी है जो आपको एक Credit Card अवेलेबल करवाती है डिजिटली भी और एक फॉर्मेट के अंदर भी। तो आप अपनी एक ही कार्ड से सारी चीज़ों को परचेज कर सकते हो और जो आप अपने कार्ड को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से यूज़ करते हो वो एक ही कार्ड से आप सारे डिफरेंट तरीके को यूज़ कर सकते हो। और इस कार्ड को यूज़ करने पर आपको रिवॉर्ड एंड बेनिफिट्स बहुत अच्छे मिलते हैं। तो yes, it is a related for I T sector company. तो यहाँ पे जो मेजर डोमेन्स है वो आईटी सेक्टर से बिलोंग करते हैं, बट आपके लिए जो अपडेट मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ it is a non IT update. और ये एक वो पर्टिकुलर जॉब्स की अपडेट है जिसकी डिमांड बहुत ज़्यादा रहती है, ईमेल, चैट एंड कॉलिंग की। यस, तो बेसिकली आपको चैट करनी है यहाँ पे इनके सीआरएम और अपने व्हाट्सएप जैसे पार्ट पे, और यहाँ पे यही काम पे आपको अच्छे पैसे मिलने वाले हैं। और अगर मैं डेडिकेटली प्रोफाइल का नाम आपको बताऊँ, कस्टमर एक्सपीरियंस स्पेशलिस्ट। प्रोफाइल से क्लियर होता है कस्टमर की प्रॉब्लम, कस्टमर की इंक्वायरीज, कस्टमर को जितनी भी नीड है या जो भी डिफिकल्टीज उनको आती है उसके सॉल्यूशन आपको ईमेल पे, चैट पे और कॉल पे डिलीवर करने। तो कस्टमर सेंट्रिक अप्रोच होनी चाहिए और it is not related for sales, it is related for problem solving part. तो आपको सिर्फ प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, यहाँ पे सेल्स नहीं करनी। पर अगर आप क्रॉस सेलिंग करते हो या आप यहाँ पे कस्टमर की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करते हो, कस्टमर सेंट्रिक अप्रोच अपनी क्लियर करते हो, नेगोशिएशन, आपका डिलीवरी पार्ट, आपका कम्युनिकेशन के लिए सब स्ट्रॉन्ग है, तो आपका प्रमोशन बहुत जल्दी होगा, क्योंकि ये है एक स्टार्टअप। तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो, व्यू डिटेल्स पे आप जस्ट क्लिक करेंगे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Yes, it is related for fresher candidate, तो डेफिनेटली अप्लाई करें फ्रेशर वाले। जस्ट क्लिक होना है अप्लाई नाउ बटन पे, जैसे मैं क्लिक करूंगा आपको इस तरीके से मेल ओपन हो जाएगी और यहाँ पे आपको मेल इनको फॉरवर्ड करनी है। मेल के अंदर आपको लिखना है अपने बारे में, अपना रिज्यूम को अटैच करना है, as well as write down एक क्वेश्चन जो बहुत जनरली पूछा जाता है, वाई वी हायर यू, ये कंपनी आपको हायर क्यों करे, आपके अंदर क्या स्पेशलिटी है, तो वो सब चीज़ें आप प्लीज़ मेल के अंदर यहाँ पे मेंशन करना। तो इस तरीके से एक सिंगल मेल के थ्रू आप इस कंपनी में job को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी मेल यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड होती है आपको रिवर्ट बैक आएगा और फाइनली आपका 2-3 राउंड इंटरव्यू होंगे और ये job आपके हाथों में होगी। तो इसी तरीके से यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे प्रोफाइल निकली है जिसके अंदर आपका dialer manager, senior product designer आ गया, प्रोडक्ट डिज़ाइनर ऐप है इनका, उससे रिलेटेड ग्राफिक डिज़ाइनर आ गया, आपका मोशन डिज़ाइनिंग आपका पार्ट आ गया, सीनियर क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर इंजीनियर आ गया जो आपका क्लाउड और आईटी से रिलेटेड होता है, एडब्ल्यूएस वाला पार्ट, आपका सीनियर सॉफ्टवेयर इंजीनियर, आपका सीनियर आईओएस इंजीनियर, आपका सॉफ्टवेयर इंजीनियर आ गया, आपका प्रोडक्ट मैनेजर आ गया, प्रोडक्ट मार्केटिंग मैनेजर जिसमें S E O N C R O से रिलेटेड आ गया। अब ये देख रहे हैं इतनी सारी की सारी प्रोफाइल पे job अवेलेबल है, पर मेजर ऑफ प्रोफाइल पे एक्सपीरियंस की डिमांड करी गई है, एज वेल एज आपकी क्वालिफिकेशन स्लाइटली हाई होनी चाहिए। अभी जो मैंने आपको एक प्रोफाइल बताई वो एब्सोल्युटली फ्रेशर के लिए, तो डेफिनेटली अप्लाई करें। सो आई होप सो आपको कंटेंट अच्छा लगा होगा और आप, तो आपको नॉलेज मिली होगी कि स्टार्टअप किस तरीके से एक अच्छी job अपॉर्चुनिटीज आपको दे रहा है। अगर आप इसी तरीके से स्टार्टअप job में इंटरेस्टेड हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा नेक्स्ट वीडियो में स्टार्टअप की लेके आऊँ या एक टॉप एमएनसी की। मैं sachinchauhan आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। And till then keep learning, keep growing and keep watching JVR।